सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो आप सबकी डिमांड पर आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ पुराने शॉल या फिर स्टॉल से दो ऐसी खूबसूरत चीजें जो कि हम बनाएंगे बिल्कुल जीरो कॉस्ट में। और इस तरीके से हमारे जो पुराने शॉल या स्टॉल होते हैं उनका भी रीयूज हो जाएगा और बहुत ही खूबसूरत सी चीज बन जाएगी। अक्सर ऐसा होता है कि जो भी पुराने शॉल या स्टॉल होते हैं उनको यूज कर करके मन भर जाता है, लेकिन वो खराब नहीं होते हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे से DIY है जो कि आप एक सिलाई और एक कट के साथ में बना सकते हैं। और अगर आप बिगनर भी हैं, आपको बिल्कुल भी सिलाई नहीं आती है, आप तभी भी इन प्रोजेक्ट्स को ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि आपको मैं ये दिखाऊं, एक ये Ponchu है जो कि मैंने बनाया था एक स्टॉल से, पुराने स्टॉल से, और ये काफी खूबसूरत सा लगता है। आप ये देखिए, ये बहुत पुराना है, मेरी डॉटर इसको पहनती थी, आज मैंने पहना हुआ है। तो इसी तरीके से आज हम बनाएंगे इस वाले शॉल से। आप ये देख सकते हैं, ये स्टॉल है इस तरीके का, एक ये आगे से ऐसा है और एक तरफ से ऐसा है। तो इसको पहले मैं ऐसे यूज कर सकती थी और करती भी थी, लेकिन अभी इसका मन भर गया है यूज करके, तो सोचा चलिए इसी के DIY आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन अगर वीडियो कुछ भी पसंद आता है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा।
तो इस प्रोजेक्ट के लिए मैंने जो मेरा स्टॉल था उसको डबल करके फोल्ड कर लिया है और इस तरीके से पहले मैं इसको मेजर कर लूँगी। तो इसकी लंबाई और चौड़ाई नापने के बाद में जो मुझे लंबाई मिली है वो मिली है लगभग 39 इंच और जो चौड़ाई है वो मिली है लगभग 29 इंच, 29 इंच। तो मुझे क्या करना है, पहले तो मैं इसको बीच में से कट कर लूँगी जिससे कि मतलब ये दो पोर्शन में हो जाए, और उसके बाद में मुझे जो करना है इसको थोड़ा थोड़ा सा फोल्ड करना है। अब देखिए दोबारा से फिर से नाप ले रही हूँ क्योंकि कोने से कोना मिला करके हमें इसको कट करना है जिससे कि कोई भी पोर्शन जो है वो ऊंचा नीचा ना हो जाए। तो दोनों कट करने के बाद में मैंने चेक करके देखे बराबर ही हैं। और अब क्या करूँगी, मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ क्योंकि इसकी जो चौड़ाई है ना मुझे ट्वेंटी फिफ्थ इंच चाहिए और 29 है ना, तो लगभग दो दो इंच मैं इस साइड से फोल्ड कर लूँगी तो मेरी ये 25 हो जाएगी। अच्छा, जो चौड़ाई है उसको भी मुझे कम करना है क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो वो बिल्कुल नीचे तक जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। तो दोनों पोर्शन को पहले मैं थोड़ा-थोड़ा सा फोल्ड कर रही हूँ। इसके फोल्ड करने का एक रीज़न ये भी है कि हमारा नेक जो है वो बन करके रेडी हो जाएगा। अगर हम इसको फोल्ड नहीं करेंगे तो जो हमारा नेक है उसके ऊपर धागे दिखेंगे या अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए मैंने एक पोर्शन को फोल्ड कर लिया है दोनों साइड से, इधर से भी और उधर से भी, यानी कि चौड़ाई में से। तो अब ये ट्वेंटी फिफ्थ इंच हो गया है। अब ये दूसरा वाला जो पोर्शन था, यानी कि दूसरा वाला फैब्रिक का पीस जो था, उसको भी मैं दोनों साइड से फोल्ड कर रही हूँ।
और इस तरीके से करेंगे कि ये अंदर के साइड में हो, यानी उल्टे वाले साइड में फोल्ड होना चाहिए। दोनों साइड से फोल्ड करने के बाद में मैं इसको स्प्रेड करके देख ले रही हूँ। एक साथ कोई भी पोर्शन ऊंचा नीचा नहीं होना चाहिए या कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एक चीज़ का और ध्यान रखें कि कभी भी आप इस तरीके से कटिंग करेंगे तो उसको पहले आयरन ज़रूर कर लें, जिससे कि इसके अंदर सिलवट होगी तो ये ऊंचा नीचा नहीं होगा, अगर सिलवट नहीं होगी तो। तो अभी मैं इसकी थोड़ी लंबाई कम कर रही हूँ। लंबाई मैंने लगभग थर्टी फाइव रखी है, क्योंकि ये थर्टी नाइन थी तो ऊपर से मैंने चार इंच कट कर दिया है। अब इस पोर्शन को, जो दूसरा वाला पोर्शन था, इस तरीके से रखेंगे। देखिए ये जो फ्रिंजेस थे ना, फ्रिंजेस को नीचे की साइड में रख दिया और ये जो पोर्शन था इसको ऊपर के साइड में इस तरीके से रखा है, यानी एक सीधा और एक टेढ़ा, इस तरीके से करके रखा और उसके बाद में मैंने लगा दी यहाँ पर एक सिलाई। मैं हमेशा डबल सिलाई लगाती हूँ, जिससे कि जो भी हमने कपड़ा सिला है वो मजबूत रहे। आप चाहें तो सिंगल सिलाई भी लगा सकते हैं। अब इसको मैंने डबल सिलाई लगाने के बाद में फिर इस तरीके से फैला करके देखा तो ये ऐसा बना है। आप समझ ही गए होंगे इसकी फ्रिंजेस नीचे के साइड में हैं। और एक सिलाई तो ये लगा दी, एक सिलाई अब मैं कैसे करके लगाऊंगी, ये वाला कोना उठाया और इसको ऊपर के साइड में, यानी कि नीचे के कॉर्नर से लेकर के ऊपर के कॉर्नर तक मुझे यहाँ पर इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। ठीक है, बहुत ही आराम से सिलाई लग जाएगी। नीचे के कॉर्नर से पकड़ना है और जितनी सिलाई आती है उसको इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। बहुत ही आसान है, सिर्फ दो सिलाई लगाई हैं हमने और दो कट ही लगाए हैं। कट भी दो लगे हैं और सिलाई भी दो लगी हैं और हमारा Ponchu बन करके तैयार हो जाएगा। अब ये सिलाई लगाने के बाद में मैं इस Ponchu को पहले सीधा करके देख लेती हूँ। ये वाला पोर्शन जो डार्क ब्राउन है ये उल्टा साइड है। अब इसके देखिए मैंने सीधा किया तो इसका नेक बन करके तैयार हो गया है। इस तरीके से करके अब इसको सीधा कर लिया और सीधा करने के बाद में ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। ये जो ट्रायंगल दिख रहा है आपको, ये हमारा नेक हो जाएगा और हमने यहाँ पर फोल्ड किया था, इस वजह से यहाँ पर नेक भी अच्छा सा बन करके आया है। चलिए अब इसको मैं आपको पहन करके भी दिखा देती हूँ, पहन करके किस तरीके से लग रहा है। बहुत ही अच्छी फिटिंग आई है पहनने के बाद में। इसको दो तरीके से हम पहन सकते हैं, एक तो इस तरीके से पहन लिया, ये बिल्कुल शॉल की तरह लगेगा, है ना। ये कोई भी Ponchu होता है उसको आप डबल तरीके से, मतलब दो तरीके से पहन सकते हैं, एक तो वैसे और एक इसको थोड़ा सा इस तरीके से कर दिया तो ये हमारा जैसे कि Ponchu हम पहनते हैं जनरली वो इस तरीके से आ जाएगा। और इस तरीके से आप अगर आप अपने किसी भी पुराने शॉल को रीयूज़ करके Ponchu बना लेते हैं, ये वाले पहने भी जाते हैं और इनको पहन करके काम भी बड़ी आसानी से हम कर सकते हैं। शॉल पहन करके मुझसे इतना काम नहीं हो पाता है घर का, लेकिन Ponchu पहन करके आप जैसे बर्तन धोने का काम है या कोई भी क्लीनिंग है, कुकिंग है, बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। चलिए अब दूसरा DIY प्रोजेक्ट भी ट्राई कर लेते हैं। दूसरा बना रही हूँ मैं एक काफ्तान, जो कि एक बना रही हूँ शॉल से। बराबर में हो रहा है काम ठोका पीटी का, तो इस वजह से यहाँ पर बहुत शोर आ रहा है।
तो काम करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था, लेकिन चलिए काम तो करना ही होता है, वो जब अपना काम कर रहे हैं तो मैं क्यों ना करूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मेरा ये कि ये शॉल है लंबा, इसको मैंने डबल कर लिया है और डबल करने के बाद में जितना भी लंबा हो उतना ही हम रख सकते हैं इसको, क्योंकि जितना लंबा आपको काफ्तान बनाना है उतना लंबाई इसको रख सकते हैं। अगर ज़्यादा लंबा है तो आप कट भी कर सकते हैं। अब आप देखेंगे कि मैंने इसको बिल्कुल कोने से कोना मिला करके पहले डबल फोल्ड किया, फिर एक और फोल्ड कर लिया इस तरीके से। अब फोल्ड करके पहले मैं इसके ऊपर एक नेक कट कर रही हूँ। मैं दोनों साइड से वी नेक कट कर रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर तीन इंच जो है वो छोड़ा है जगह और इसके बाद में एक ट्राइंग ट्राइंगल जैसा बना दिया है। आप कभी भी नेक को कट करेंगे तो बहुत छोटा रखें, छोटे से छोटा रखें, क्योंकि अगर छोटा पहले कट करते हैं उसके बाद में बड़ा आसानी से हो जाता है, लेकिन अगर बड़ा ही कट करेंगे तो फिर वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। मैंने भी तीन इंच इसकी चौड़ाई रखी थी और लगभग साढ़े पाँच इंच जो है वो मैंने इसकी डेप्थ रखी है जो कि लंबाई में रहेगा। इसको मैंने दोनों साइड से तुरपाई कर ली है, तुरपन कर ली है, जिससे कि नेक बन गया है। अब मैं यहाँ से लगभग चार चार इंच छोड़ करके चार इंच चौड़ाई और ये लगभग दस इंच लंबाई इतना छोड़ करके यहाँ पर मैं मार्क कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर हमारा बाजू बनाना है तो इस वजह से यहाँ पर मैंने इस तरीके से मार्क कर दिया। ये चार इंच तो चौड़ाई है और जो दस इंच मैंने ऊपर से लंबाई छोड़ी है यहाँ से, तो दोनों साइड में हमें इसी तरीके से लंबाई और चौड़ाई छोड़ करके नीचे के साइड में मार्क कर लेना है। आप अपनी आ, फिटिंग के अनुसार भी इसको बना सकते हैं। मैंने अपनी फिटिंग के अनुसार बनाया है और इसके थोड़ी सी दूरी दूरी पर भी अगर आप इस तरीके से सिलाई लगाएंगे तभी भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये ढीला तो होता ही है। आप इसको टाइट करना चाहें तो इसके अंदर हम स्ट्रिंग भी लगाएंगे अभी, जिससे कि इसको जैसे टाइट करना चाहें या लूज़ करना चाहें वो आराम से कर सकें। अब ये देखिए मैंने इस तरीके से यहाँ पर निशान तो लगा दिया है, लेकिन सिलाई हमें एक ही लगानी है। जो लंबाई वाली है ना, जहाँ पे लंबी सी हमने लाइन लगाई थी, वहाँ पर मैं इस तरीके से सिलाई लगा लूँगी दोनों साइड में। चौड़ाई में हमें सिलाई नहीं लगानी है। तो इस तरीके से करते हुए मैंने दोनों साइड में सिलाई लगा ली है और सिलाई लगाने के बाद में मेरे काफ्तान का ऑलमोस्ट जो स्ट्रक्चर है वो रेडी हो गया है। देखिए एक सिलाई ये लगाई है और एक सिलाई नीचे लगाई है। अब इसको मैं उल्टा कर लूँगी और उल्टा करने के बाद में ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। देखिए बिल्कुल कुर्ते वाला शेप आ गया है। अब इस पर लगाऊंगी मैं बीच में पट्टी, जिसके अंदर हमें लगानी है स्ट्रिंग। तो पट्टी किसी भी कलर की मैं लगा दूंगी, क्योंकि अंदर के साइड में है वो विजिबल भी नहीं होगी। तो पट्टी बिल्कुल एग्जैक्ट आए इसलिए मैंने जो टेलरिंग चौक होता है तो उससे मैंने यहाँ पर इस तरीके से पहले निशान लगा दिया है और इस निशान के ऊपर पहले कच्चा टाका करते हुए मैंने पट्टी को जोड़ लिया एक साइड से, जिससे कि पट्टी ऊंची नीची ना हो और बिल्कुल ठीक से इसकी फिटिंग आए। उसके बाद मैं उसी कच्चे धागे के ऊपर ही मैं सिलाई लगा दूंगी। जब दोनों साइड से सिलाई लग जाएगी उसके बाद में वो जो कच्चा वाला टाका था ना उसको मैं कट कर दूंगी, यानी कि निकाल दूंगी। तो करने के बाद में मेरी पूरी सिलाई लग गई है और ये देखिए कुछ इस तरीके से लग रहा है। अब इसके सेंटर में मैं एक छोटा सा कट लगा दूंगी, बहुत ही छोटा सा लगाना है, बड़ा नहीं लगाना है। इसके अंदर हमें कोई भी स्ट्रिंग जो होती है वो हमें डालना है। मेरे पास मेरे एक लोअर की मरून कलर की स्ट्रिंग थी, वो मैं डाल रही हूँ, लेकिन ब्लैक के ऊपर मरून बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन जा रहा है। इस तरीके से पूरी स्ट्रिंग को घुमा करके मैं पूरी में डाल दिया है और ऊपर के साइड में यहाँ नॉट लगा देनी है। ये इसीलिए मैंने डाली है जिससे कि अपने Ponchu को, अपने काफ्तान को हम टाइट या लूज़ कर सकें। अब देखिए इसको मैंने पहन करके आपको दिखा रही हूँ। इसको मैंने पहना है मरून कलर के एक प्लाजो पैंट के साथ में और बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस लग रही है, बिल्कुल पार्टी वियर ड्रेस हो रही है ये। आप चाहें तो बहुत ज़्यादा सर्दी है तो इसके ऊपर आप ब्लैक ही कलर का हाई नेक पहन करके ऊपर से गम बूट और वुलन लेगिंग के साथ में अगर इसको पेयर करेंगे तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा और एक बहुत ही अच्छा पार्टी पीस बन करके तैयार हो गया है। ये वाली ड्रेस तो मैं फ़िलहाल अन्वेषा को देने वाली हूँ। मैं आपको हाई नेक स्वेटर पहन करके भी दिखा रही हूँ। इस तरीके से सर्दी से भी बचेंगे और एक स्टाइलिश सी ड्रेस बन करके तैयार हो जाएगी। मैंने तो यहाँ पे एक प्लाजो पहना है, अगर आप पार्टी वगैरह के लिए इसको पहन रहे हैं तो वुलन लेगिंग और साथ में गम बूट के साथ में इसको पेयर करें, बहुत ही सुंदर ड्रेस लगेगी। और ये शिमरी मेरा शॉल था, इस वजह से ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सी ड्रेस बन करके आई है। फिलहाल आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा और कौन सा प्रोजेक्ट आपको ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.